चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं आयरन, फाइबर और प्रोटीन से भरपूर बहुत ही मज़ेदार स्वाद वाला लहसुनी पालक पनीर की रेसिपी और उसके साथ मैं क्या-क्या बनाने वाली हूँ वीडियो के एंड तक बने रहेंगे। स्वागत करती हूँ अपने कुकिंग वीडियो में। आज बिहारी थाली नहीं है, ये हमारा इंडियन बहुत ही लजीज थाली आज मैं बनाने वाली हूँ। बहुत ही सिंपल तरीके से, लेकिन हंड्रेड परसेंट मैं बोलूँगी बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा आप लोगों को। और जिन्होंने मेरी वीडियो को शेयर की है उनके लिए मैं दिल से धन्यवाद बोलना चाहती हूँ। तो आज बेटे की फरमाइश हुई कि पालक पनीर और वो भी लहसुनी फ्लेवर वाला और उसके साथ फ्राइड राइस बना दो। तो चलिए मैं फटफट से आ गई हूँ किचन में और मैं आज पैकेट वाले पनीर से ही रेसिपी बना रही हूँ। और साथ में देखिए बहुत सारा हरी मिर्च लेकर के आ गए हैं मिस्टर वर्मा और बोल रहे हैं कुछ इसका अलग चटपटा अचार बना दूँ। और साथ में बहुत सारे ऐसे कमेंट्स भी आ गए थे और कि ये रेसिपी आप शेयर कीजिए, तो ऑलरेडी मैंने ये रेसिपी शेयर की है फेसबुक पेज पे भी और यूट्यूब चैनल दोनों में है, तो प्लीज़ आप लोग विजिट कर लें। बनने के बाद देखिए इस तरह से तैयार होता है। ये बनारसी राय का राजस्थानी हरी मिर्च का अचार है जो बहुत ही राजस्थान में पॉपुलर है और मैं बिल्कुल राजस्थानी तरीके से बनाई हूँ। और यहाँ पर चलिए पालक को मैं मॉर्निंग में ही धो करके रख ली थी और अगर मोटे डंठल है तो निकाल दे। और एक कढ़ाई में गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डाल करके सारे धोए हुए पालक को हम डाल देंगे।
और पालक को बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करना है, एक उबाल आ जाएगा तो गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे।
तो चलिए फ्राइड राइस के लिए यहाँ पर हम चावल ले लेते हैं। तो ये जो बिरयानी वाला चावल है इंडिया गेट का, तो मैं मेज़रमेंट बता देती हूँ क्योंकि बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आ गए थे कि रेशियो बताइए पतीले में या कुकर में चावल बनाते हैं तब। तो देखिए कुकर में चाहे तो फ्राइड राइस बनाएं, चाहे आप सादा चावल भी बनाएं, तो इसके लिए आपको क्वांटिटी, जैसे मैं दो कटोरी यहाँ पर चावल ले रही हूँ, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा कि मैं इतना मतलब परफेक्ट बनाने के लिए अगर हम चावल भी बनाते हैं कुकर में या फ्राइड राइस भी बनाते हैं तो पानी कितना होना चाहिए जिससे ये एकदम खिले खिले बने। तो यहाँ पर चावल को मैं धो लूँगी और इसके बाद ना इसको धोने के बाद इसमें आप ढक्कन लगा करके आसानी से सारा पानी आप निकाल सकते हैं। और यहाँ पर चलिए फटाफट से मैं चावल धोने के बाद कुकर मेरा गर्म हो रहा है और आज मैं गरम मसाले भी दिखाऊंगी जो एक हमारे जान पहचान के हैं ना, तो जब भी साउथ जाते हैं उनका घर है वहाँ पर, तो वहाँ से सारे जो वोल स्पाइसेस है ना वहाँ से ला करके देते हैं। और साथ में एक वहाँ का बहुत ही ट्रेडिशनल जो अचार होता है ना, वो दही मिर्ची वाला अचार, तो वो भी ला करके दिए हैं। तो इस बार मिस्टर वर्मा बोल रहे हैं कि इस बार गर्मी में तुम भी लगा दो। तो देखिए ये मैं गरम मसाले दिखा देती हूँ और इसमें बस एक टुकड़ा डालिएगा ना तो इतना सुगंध और इतना मतलब अच्छा ये वोल स्पाइसेस वहाँ का होता है। तो वो जब भी जाते हैं ना तो वहीं से ला करके देते हैं। तो अभी मैं मुझे डब्बा में अरेंज करना है। और ये छोटे-छोटे से ना बनारसी राई के जैसा पता नहीं क्या है, लेकिन बहुत ही मतलब सुगंध वाला है। तो यहाँ पर मैं आज फ्राइड राइस इसी से बना रही हूँ और इसमें मैं निकाल देती हूँ। एक स्टार है, दालचीनी है, एक बड़ा इलायची है।
और चलिए गरम मसाले को मैं अलग रख देती हूँ और दही मिर्ची मैं खोल के दिखाती हूँ। तो साउथ में जो मार्केट में ना इस तरह से पैकेट्स में मिल जाते हैं आपको दही मिर्ची के पैकेट, और इस बार मैं ज़रूर ट्राई करूँगी, बना के देखती हूँ मुझसे बनता है कि नहीं। तो आज मिस्टर वर्मा बोल रहे हैं कि थाली में आज दही मिर्ची वाले ही अचार लगा देना। तो चलिए यहाँ पर कुकर गर्म हो गया है, तो चाहे तो आप रिफाइंड ऑयल डालें, नहीं तो आप घी में भी बनाएं, नहीं तो बटर में भी बनाएं। तो यहाँ पर दो चम्मच तेल डालने के बाद जब तेल गर्म हो गया तो उसमें मैं डाली हूँ जितने भी वोल स्पाइसेस और एक चम्मच काली मिर्च कूट करके और एक चम्मच जीरा है और दो तेज़पत्ता है। जब ये अच्छी तरह से तड़क जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे जितने धोए हुए चावल हैं। चावल को जब तक भूनना है, जब तक कि इसमें से आवाज़ नहीं आने लगे, तभी इससे क्या होता है ना कि बहुत ही स्वादिष्ट तो बनता ही है, साथ में परफेक्ट बनता है, एकदम खिले खिले चावल बनते हैं। और यहाँ पर अच्छी तरह से भूनने के बाद फिर मैं डालूँगी नमक। नमक हल्का ही रखें क्योंकि ये जो फ्राइड राइस है ना तो हम सब्जी के साथ सर्व करेंगे तो नमक बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रखें। और फिर से पाँच मिनट भूनेंगे, उसके बाद इसमें मैं डालूँगी हरा मटर। और अभी तो मटर का सीज़न है तो अच्छा लगता है फ्राइड राइस में खाइए, चाहे आलू गोभी की सब्ज़ी में खाइए। और देखिए किनारे से गिर भी रहा है तो आप लोगों का फिर से कमेंट्स आ जाएगा कि देखिए गिरा गिरा करके खाना बना रहे हैं। तो देखिए सुबह में बहुत हड़बड़ रहता है, बेटे का लंच रहता है, हस्बैंड की फरमाइश रहती है, तो बहुत सारा काम भी हो जाता है। तो चलिए कोई नहीं, मैं बाद में इसको मैं हटा दूँगी साफ़ करके। और चलिए पानी का मेजरमेंट मैं बता देती हूँ। जैसे दो कटोरी मेरे पास चावल था तो मैं दो ही कटोरी पानी डालूँगी और बस दो सीटी आने तक हम इसको पकाएंगे और एकदम खिले खिले आपके जो है ना परफेक्ट फ्राइड राइस बन करके तैयार हो जाएंगे। जब तक मेरा फ्राइड राइस हो रहा है तो तब तक चलिए मैं पनीर को मैं फ्राई कर लेती हूँ। थोड़ा सा मैं कढ़ाई में बटर डालूंगी और उसके साथ पनीर को हल्का सा एकदम हल्का गुलाबी फ्राई कर लेना है। और जब तक बटर में पनीर फ्राई हो रहा है तब तक मैं प्याज काट लेती हूँ, लहसुन को छील लूँगी, वन पिंच अदरक है और एक टमाटर है। तो बीच का ये पार्ट है ना इसको निकाल दे, नहीं तो सब्जी का स्वाद है ना ये कड़वा बना देता है। साथ साथ आज लहसुनी फ्लेवर वाला पालक पनीर है तो मैं एक बड़ा लहसुन छील करके मैं किनारे रख दूँगी, वन पिंच अदरक है और इसको छील करके देखिए ये अदरक है ना तो एकदम अच्छी तरह से इसका छिलका निकाल दे। और साथ साथ यहाँ पे मैं पनीर भी चलाते जा रही हूँ। और बहुत सारे ऐसे कमेंट्स भी आ जाते हैं कि सुबह में ही सब्जी काट वाट के रख लें, तो देखिए सुबह में भी नहीं मेरे पास टाइम मिलता है, तो जब भी मैं खाना बनाती हूँ तो फटाफट से सब्जी वगैरह सब साथ साथ में काटती हूँ। और चलिए पनीर फ्राई करके मैं निकाल ली हूँ एक प्लेट में। अब मैं डालूँगी दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल, उसके बाद इसमें डालूँगी एक चम्मच जीरा और तीन से चार देसी मिर्च है और जितने भी वन पिंच अदरक थे ना एकदम पतले पतले स्लाइस में काट करके डाल देना है। और एक बड़ा प्याज एकदम छोटे छोटे फाइन चॉप करके डाल देना है और तेल में अच्छी तरह से गुलाबी फ्राई करना है, लहसुन अभी नहीं डालना है। और साथ में चलिए मसाले मेंशन भी कर रही हूँ जिसमें अदरक, काली मिर्च और लहसुन का पेस्ट है एक चम्मच और आधा चम्मच है तीखी वाली लाल मिर्च, हल्दी है और यहाँ पर देगी मिर्च है बस आधा चम्मच। इसमें थोड़ा हल्का हल्का ही मसाला डालेंगे, बहुत ज़्यादा मसाला तेज़ करने से पालक का जो है ना स्वाद बिल्कुल अलग लगने लगता है। और साथ में एक बड़ा टमाटर काट करके हम डाल देंगे। चाहे तो आप टमाटर का प्यूरी भी बनाएं। तो देखिए इधर सीटी भी लग गया है, दो सीटी हो गया है, तो उधर का मैं गैस बंद कर दूंगी। और यहाँ पर धीमी धीमी आंच पर एकदम मसाले को भूनना है और टमाटर को एकदम गला लेना है। और ये जो पानी है ना, तो ये पालक का जो पानी है ना वही है। और पालक का जितना भी पानी था ना तो मैं अलग रख दी हूँ, ग्रेवी में उसी से डालूँगी। थोड़ा थोड़ा उसका पानी डाल डाल करके मैं मसाले को भूनूंगी, जिससे इसका ना जो भी फ्लेवर है ना तो बिल्कुल पालक वाला आए। और थोड़ा सा टिप्स के साथ कोई भी चीज़ आप बनाएं ना तो एकदम सिंपल तरीके से भी बनाएं तो वो ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। साथ में यहाँ पर चलिए अब मसाले भूनने के बाद पीसे हुए हम पालक को डाल देंगे। और पालक मैं जब भी पीसी थी तो बिल्कुल इसमें पानी नहीं डालना था, और क्योंकि मसाले के साथ इसको भूनना है तो जब भी आप पालक पीसे तो एकदम बिना पानी के पीसे और इस तरह से मसाले में फ्राई करें तो वो ज़्यादा स्वाद लगता है। और साथ में बचे हुए जो अलग से मैं पानी रख दी थी उसको धीरे धीरे डाल डाल करके भूनना है। और ये जो ये सब रेसिपी है ना मेरे बेटों को बहुत पसंद आता है, मिस्टर वर्मा को दाल चावल ज़्यादा पसंद आता है। तो चलिए सबकी फरमाइश पे मैं खाना बनाती हूँ सबकी पसंद की। और यहाँ पर जब ये ग्रेवी अच्छी तरह से उबाल आने लगे तब मैं जितने भी फ्राई किए हुए पनीर है तो उसको मैं डाल दूँगी। और इसको धीमी धीमी आंच पर चलिए कढ़ाई को मैं किनारे वाले चूल्हे पर चढ़ा देती हूँ। मेरा फ्राइड राइस भी हो गया है। और साथ साथ अब क्योंकि ये लहसुनी फ्लेवर वाला ये बना रही, और इसके पहले मैं लहसुनी अंडा पालक की भी रेसिपी शेयर की हूँ और जिसमें आप लोगों का बहुत प्यार मिला है। और I hope कि इस रेसिपी पे भी आप लोगों का उतना ही प्यार मिलेगा। और वीडियो अच्छी लगती है तो शेयर ज़रूर कर दें। और जिन्होंने मेरी वीडियो को शेयर की है उसके लिए फिर से धन्यवाद बोलना चाहती हूँ। तो चलिए वहाँ पर दूसरे गैस चूल्हे पे मैं धीमी धीमी आंच पर जब तक मेरा पालक पनीर हो रहा है तो तड़के की तैयारी कर लेती हूँ। तो एक पैन मैं चढ़ा दूँगी, उसमें डालूँगी बटर। और बटर जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसमें जितने भी कटे हुए लहसुन है ना उसको डाल देना है। लहसुन को बहुत अच्छी तरह से इसमें हल्का गुलाबी होने तक पकाना है। उसके बाद डाल दूँगी यहाँ पर एक चम्मच कसूरी मेथी और तुरंत गैस का फ्लेम बंद कर दें और उसके बाद इसमें तड़का लगा दें। तो ये इतना स्वादिष्ट लगता है ना, और ख़ास करके गरम गरम पराठे के साथ बहुत टेस्टी लगता है। लेकिन आज की फरमाइश थी कि नहीं फ्राइड राइस के साथ खाएंगे, तो चलिए यहाँ पर फटाफट से मैं सलाद काट लेती हूँ। और मॉर्निंग में बहुत सारे ऐसे काम भी हो जाते हैं, और नहीं तो मेरे पास अगर टाइम रहे तो मैं सब ये सब काट करके अरेंज करके पहले से रख दूँ, लेकिन साथ साथ मुझे करना पड़ता है। और अब तो मेरा आदत हो गया है। तो चलिए एक खीरा है, गाजर है और मूली है, तो काट करके मैं पतीले में पानी में डाल दूंगी जब तक। और तब तक चलिए इधर मैं फ्राइड राइस दिखा देती हूँ कि कितना खिले खिले बने हैं। और फ्राइड राइस मेरे दोनों बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है, चाहे सब्जी डाल के भी बना दो ना तो फिर वो लोग सॉस के साथ आराम से खाते हैं। तो बेटा अब तैयार हो गया है। तो अब मैं दे रही हूँ अंजीर। अंजीर मैं सबको देती हूँ मॉर्निंग में और साथ में दे दूँगी जूस और मैं उसका भी खाना दिखा देती हूँ। आप लोग बोलते हैं ना थाली, तो मिस्टर वर्मा जो है ना, तो इन लोग मतलब बहुत ट्रेडिशनल थाली पसंद करते हैं और मैं देती हूँ, मुझे अच्छा भी लगता है कि ये सब खान पान अब एकदम विलुप्त होते जा रहे हैं। और लोगों देखिए इस तरह से जूस, वो भी रेडीमेड। और देखिए इसका खाना मैं दिखा देती हूँ, छोटा सा पतीला में बस इतना चावल और इतना ही इसका डाइट है। तो अब बच्चे जो है ना एकदम खाना वगैरह देखिए इस तरह से खाते हैं, लेकिन ये अगर थाली खाइएगा ना तो हेल्दी भी रहिएगा। तो ये थाली मतलब अब हर घर में अब कम होता जा रहा है, लोग बिल्कुल पिज़्ज़ा पास्ता पे आ गए हैं। तो चलिए यहाँ पर मिस्टर वर्मा का मैं थाली लगा रही हूँ और यहाँ पर चलिए जल्दी जल्दी से मैं इधर भी थाली लगा देती हूँ और मुझे लंच भी पैक करने हैं। और ये देखिए ऐसे भी बिरयानी जो है ना सभी लोगों को पसंद आता है। और अभी मेरे यहाँ नॉनवेज नहीं बन रहा है क्योंकि बाबा जी का दर्शन करने गई थी, तो अभी एक महीना नहीं बनेगा और मतलब मन ही नहीं हो रहा है क्योंकि अब दर्शन करके आओ ना तुरंत मीट मछली खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो चलिए यहाँ पर फ्राइड राइस लगाने के बाद यहाँ पे लगा दूँगी लहसुनी फ्लेवर वाला पालक पनीर और बहुत ही स्वादिष्ट बना है। और आप लोग ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा कि ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी और आप लोग किस तरह से बनाते हैं। और आप लोगों का भी कोई सुझाव है, कोई इस तरह का टिप्स है तो मुझे ज़रूर कमेंट्स में बोले तो मैं उसको भी ट्राई करूँगी। तो ये उसके बाद लगा दूँगी सलाद। बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आ जाते हैं कि कटोरी में अलग कर कर के खाना लगाइए, तो बहुत बार मैं अपनी वीडियो में दिखा चुकी हूँ कि ये जब मैं रखती हूँ ना टेबल पे तो सब अलग करके बस आप लोगों के लिए थाली में दिखाती हूँ। साथ में एक पापड़ है और दही वाली मिर्ची लगा दूँगी। तो यहाँ पर मेरा थाली बन करके तैयार है।